रोटेशन नहीं आता या आप कभी भी रो रहे हो, वो सारी चीजें अपन स्टार्ट करेंगे। तो बेटा ये आया कहाँ से प्यारे बच्चे, नींव ही गड़बड़ है तो मकान तो डगमगाएगा ही ना। हेलो प्यारे बच्चों, प्यारे एटीपीएन्स अक्रॉस द नेशन, कैसे हैं आप सब? होपिंग दैट आप सब बहुत अच्छे होंगे। ठीक है, अब देखिए आप सब बच्चे परेशान हो रखे हैं इलेवेंथ क्लास के, चीज़ें कैसे होंगी, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, बैकलॉग कैसे कवर होगा। तो वन स्टॉप सोल्यूशन लेके आए हैं आपके लिए Vineet Khatri सर। ठीक है, उनके थ्रू आज मैं ये चीज़ें आपको प्रेजेंट करूंगा, कैसे आपकी सारी परेशानियां आज ख़त्म होने वाली हैं और जीवन में खुशियां आने वाली हैं। तो जीवन में खुशियां आने वाली हैं, इसी खुशी में सबसे पहले तो बेटा फुल जोश में लाइक एंड कमेंट कर दीजिए। लाइक करना है, फिर कमेंट क्या करना है, ये वी आर विनर्स। ठीक है, आज का कमेंट क्या है, वी आर विनर्स। ठीक है, अब देखो जब सबसे पहले लिखा गया है winners never ever follow anybody except the almighty. अब देखो बच्चों, जब उनका नाम आ गया है तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं लेके प्रभु का नाम। ठीक है, जय बजरंगबली, हमें इतनी शक्ति दीजिए कि हो जाए हमारे सारे काम। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है, देखो सबसे पहली चीज़ क्या है, ये फालतू की चीज़ है, बैकलॉग बैकलॉग बैकलॉग। आप ये समझो ये आया कहाँ से प्यारे बच्चे, फिर ख़त्म भी कर देंगे अभी तुरंत ही। देखो कैसे, प्यारे बच्चे के दिल से निकली थी एक बात, टीचर जी प्लीज़ थाम लो मेरा हाथ। क्यों? क्योंकि मुझे नहीं समझ में आ रहा आपकी क्लास में, या क्लास के बाद मैं क्वेश्चंस कर रहा हूँ, मुझसे कुछ क्वेश्चंस नहीं होते हैं, मैं झिझक के मारे, हेजिटेशन के मारे, I am not able to ask my doubts that people will laugh at me. But फिर आया उसके पास एक प्यारा सा हाथ, किसका? विनीत सर का, in the form of ATP star to make you the star which you actually are. समझ रहे हो? अब देखो कितना मुस्कुरा रहे हो आप, क्योंकि अब बैकलॉग भी कवर हो चुका है ऑलरेडी, क्योंकि विनर माइंडसेट आपके अंदर आ चुका है बच्चे। उसकी स्ट्रैटेजी क्या है, कैसे होना है, वो सारी चीज़ें अपन स्टार्ट करेंगे। तो बेटा चेहरे पे आई मुस्कान, तो आपकी प्यारी मुस्कान के लिए आप स्टार हो। इसके लिए एक बार फिर से फुल जोश में लाइक कर दो, कमेंट कर दो, वी आर विनर्स। एंड एक और सरप्राइज है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक पड़ा है Google form का, जो टॉप 500 बच्चों को उससे एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं विनीत सर बहुत जल्दी। तो क्या आप सरप्राइज के लिए एक्साइटेड हो? यस एटीपीएन्स, हाउ इज द जोश? तो जोश जब हाई है तो हाई जोश में फिर से फुल जोश में लाइक कर दो, ठीक है, कमेंट्स कर दो एंड Google form मिस करना मत भूलना। 501 को भी नहीं मिलेगा ये offer, it is only for 1 to 500, very strictly, क्योंकि सारी चीज़ें स्ट्रिक्टली होनी चाहिए।
है ना। करिकुलम, टाइम टेबल सब कुछ स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। कैसे क्या होना है, कैसे बैकलॉग कवर होगा, सर मैं कैसे ऐसे मुस्कुराऊंगा। मुस्कुराना तो सर मेरा स्टार्ट हो चुका है, बट मैं अपनी JEE advance plus JEE mains 2025 तक की जर्नी के लिए कैसे कंटिन्यूसली मुस्कुराता रहूंगा, वो रास्ता आप बता दीजिए, क्योंकि अब मैं विनर माइंडसेट में आ चुका हूं। ठीक है बच्चे, ओके, बहुत बढ़िया। हाँ भाई, तो one stop solution to all your problems, Gladiator 2.0 is coming very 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 soon. Gladiators हैं, वॉरियर्स हैं, ना तो हार मानेंगे। क्यों? पहली चीज तो क्या है, आपने भाई एक मूवी देखी होगी हाफ गर्लफ्रेंड, वहां किसी ने कुछ कहा था, हार को हराओ, we are winners, winner mindset है बच्चे, हार को तो हराएंगे एंड विन को मेंटेन करेंगे बिकॉज वी आर विनर्स। ठीक है, तो विनर्स हैं। अब विनर्स का काम क्या है, ग्लैडिएटर 2.0 का सेंस क्या है, इसका क्रक्स क्या है, अब वो समझते हैं भाई। अब आपके पास सबसे पहली चीज बैकलॉग कहाँ से आया वो तो मालूम पड़ गया है ना, हाथ नहीं पकड़ा किसी ने, छोड़ दिया आपको एक कमरे में रोने के लिए। क्यों? क्योंकि शायद थोड़ी प्यार की कमी होगी, शायद थोड़ी समय की कमी होगी, नहीं, इंटेंट की कमी है बच्चे, इंटेंट की कमी है। इंटेंट क्या होना चाहिए कि कोई प्यारा बच्चा क्यों रोएगा, क्यों रोने दिया जाएगा किसी प्यारे बच्चे को? नहीं रोने दिया जाएगा। आप इलेवेंथ क्लास जितने बच्चों की वेस्ट हुई है, कोई भी दिक्कत हुई है, आपको क्या प्रॉब्लम है आप कमेंट्स में लिखिए, सारे आंसर्स मिल जाएंगे आज आपको। ठीक है, सारे के सारे। आप अपनी जो भी प्रॉब्लम आपने अभी तक फेस करी है, बैकलॉग है, डीमोटिवेशन है, डिस्ट्रैक्शंस हैं, तरह तरह के तामझाम है, सब लिख दीजिए कमेंट्स में, सबका आंसर दे देंगे आज, सबके सबों का। ठीक है, कैसे? ये one of the most magical things या मोस्ट मैजिकल बैचेस जो आ रहा है आपके लिए, specially design by Vineet Khatri sir himself. और कैसे डिजाइन किया है? टीचर के बारे में सोच के नहीं, ही put yourself into your shoes. वो एक स्टूडेंट बन गए, प्यारे से छोटे से बच्चे बन गए जैसे आप हो प्यारे एटीपियन, और तब सोचा कि मुझे क्या-क्या दिक्कत हो सकती है, क्या-क्या दिक्कत मुझे हुई थी जब मैंने JEE की प्रिपरेशन की थी। ठीक है, तो बेटा अब विनीत सर का नाम आया है तो गाइस लाइक तो बनता है बॉस, है ना, लाइक भी बनता है, कमेंट भी बनता है, एंड सबसे इंपॉर्टेंट Google form भरना भी बनता है। क्यों? क्योंकि हम ही आगे आने वाले ब्रह्मांड की जनता हैं। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए ग्लैडिएटर 2.2 खास क्यों है भाई? सर पढ़ा तो सब लोग रहे हैं, चीज़ें सब लोग करा रहे हैं, ताम झाम भी दे रहे हैं, मटेरियल भी दे रहे हैं, लेकिन क्या दे रहे हैं वो? ये दे रहे हैं क्या बुलजाई मेंटरशिप? नो, सारे लोग मेंटरशिप के नाम पे हम ये करेंगे, सर आपका बच्चा हमारे यहाँ आ गया, अब आपका बच्चा हमारा हो गया, हम आपको मॉक टेस्ट का स्कोर भेजेंगे sir, sir time to time parent teacher meeting करेंगे सर, सर हम आपके साथ सारी चीज़ों में सपोर्ट में रहेंगे सर, सब चीज़ों में। लेकिन अगर गलती से बेटा 2 साल बाद या 1 साल बाद ना हो, वैसे मुझे आदत नहीं है गंदे वर्ड यूज करने की, तो हम सोफिस्टिकेटेडली ही बात करेंगे। गलती से अगर आपकी रैंक कम अच्छी आई, देख रहे हो, गंदी तो बोलना ही नहीं है, कम अच्छी आई या थोड़ी पीछे रह गई या लिस्ट के बाहर आ गई, जो लिस्ट अलाउड है JEE Mains की या JEE Advanced की एक अच्छे कॉलेज के लिए, उसके बाहर आ गई, तो उस दिन उन कोचिंग वालों के वर्ड्स कैसे बदलते हैं बेटा? आपके लड़के ने पढ़ाई ही नहीं करी, वो इधर उधर भटकता रहता था। तो भाई अगर आप भटक रहे थे तो ये उनकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी to guide you, to mentor you. अब समझो बुल्सआई मेंटरशिप का मतलब क्या है। There will be a one to one mentor for you. वो मेंटर आपके साथ रहेगा जितना मैक्सिमम पॉसिबल टाइम अलाउड है, ऑफिस टाइम प्लस जितना मैक्सिमम टाइम वो आपको दे सकते हैं, सो that अगर प्यारे बच्चे कभी भी डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो या कोई आपके अंदर नेगेटिव एनर्जी फीड कर रहा है, तो आप एक कॉल कीजिए मेंटर को। मेंटर क्या करेगा, आपकी प्रॉब्लम को ही फिनिश कर देगा। क्योंकि बुल्सआई मेंटरशिप का मतलब क्या है, no problem bragging at all. Problem पता पड़ गई, then work on the solution in the crisp and shortest possible manner. भाई प्रॉब्लम पे वर्क कर लो ना। जैसे आपसे मान लीजिए आपको बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस का मल्टीप्लिकेशन नहीं आता, जैसे मैं आपसे ही पूछ लूँ 78 इंटू 89 कितना होता है, ठीक है सर मुझे तो नहीं आता, तो बेटा सॉल्यूशन है ना, वैदिक मैथ सीख लो, समझ पा रहे हो? तो इस तरीके से कोई भी प्रॉब्लम सामने आ रही है तो वो तो आ गई ना, वह start working on the solution, ठीक है। तो अब जब आपको बुल्सआई मेंटरशिप में एक मेंटर मिल गया है जो पापा मम्मी का भी रोल प्ले कर रहा है, जो आपके भाई बहन का भी रोल प्ले कर रहा है, जो आपके फ्रेंड का भी रोल प्ले कर रहा है, in the form of Vineet Khatri sir, क्योंकि बेटा इसमें जितने भी मेंटर्स हैं all of them are personally trained by him. And सबसे बड़ी चीज, इसमें जो मेंटर्स हैं कुछ मेंटर्स IITians भी हैं, सिर्फ टीचर्स की बात नहीं कर रहा हूं प्यारे बच्चे, दी अदर थिंग्स ऑल्सो, जो मेंटर्स नॉन टीचर्स हैं उनके बारे में भी बात कर रहा हूं मैं, समझ पा रहे हो? ये चीज पूरी गैलेक्सी में बेटा कहीं नहीं है, बाकी सब जगह सिर्फ क्या हो रहा है, बोला जा रहा है ऐसे कर लो वैसे कर लो, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे ये सारी चीज़ें एग्जीक्यूट होती हैं। क्यों? क्योंकि कोई भी बच्चा परेशान नहीं होगा। तो जब आपको एक मेंटर मिल चुके हैं, है ना, तो गाइस लाइक तो बनता है, फटाक से लाइक कीजिए एंड कमेंट तो करना ही है, वी आर विनर्स, आज तो फ्लड हो जाना चाहिए कमेंट सेक्शन पूरा, ठीक है। और इन दोनों के साथ साथ हैंड इन हैंड क्या काम करना है बच्चे, Google form फिल कर दो, ठीक है। तो अब आपको बुल्सआई मेंटरशिप का कॉन्सेप्ट पूरी तरह क्लियर है, इसके फीचर्स आपको समझ में आ गए हैं क्या प्यारे बच्चे? क्योंकि देखो अभी मैं आपके सामने वही बकवास स्टेलनेस की तरह ना मैं आपके सामने सेवन फीचर्स देख दूं, ये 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 नॉनसेंस है बेटा वो सब, ये सब आपको मालूम है ये सारी चीज़ें, क्योंकि कोई आपसे बोल रहा है ये पढ़ ले वो पढ़ ले तो सब आपको पता है।
भाई कैसे पढ़ूं और कहाँ से पढ़ूं, ये है ना आपकी प्रॉब्लम। इसीलिए तो सिर्फ जो प्रॉब्लम है उसकी बात होगी कि वो हटेगी कैसे, प्रॉब्लम की तो बात ही नहीं करनी है। समझ पा रहे हो? कोई दे रहा है 5 लेयर मेंटरशिप, कोई दे रहा है 7 लेयर मेंटरशिप। अरे भाई मेंटरशिप आप 1 लेयर की दो ना, सिंपल मेंटर दे दिया, बात खत्म। अब मेंटर का काम है सब कुछ करना, बच्चा कितना काम करेगा? बच्चे एक बात बताओ, आपको पढ़ाई लिखाई करनी है, आप कहीं किसी और कोचिंग में भी पढ़ रहे हो अगर, तो भी आप सिर्फ बुल्साई मेंटरशिप ले लो, पूरा बैच लेना है तो, तो बहुत ही बढ़िया, सारी चीज़ों का वन स्टॉप सोल्यूशन तो है ही ATP star, because ATP star wants every child to become a star. ठीक है, ये सारी कहानी क्लियर हो गई। Is bullseye mentorship perfectly clear? अगर क्लियर है तो कमेंट में लिख दो यस सर। ठीक है, चलो moving on to the next thing. अब भाई देखो, अब आ गया सबसे बड़ा चाम-झाम, सर होगा कैसे? Must do chapters of class 11th। अब कोई अगर आपसे कह रहा है ना बेटा कि ये नहीं पढ़ा वो नहीं पढ़ा तो 12th में क्या करेगा, किसी की नहीं सुननी। 11th क्लास में प्रैक्टिकली Physics Chemistry Maths में तीनों में अप्रॉक्सीमेटली 10 टू 12 चैप्टर्स होते हैं, जिसमें से आपको बच्चे मैक्स 5 ही पढ़ने हैं। अभी दे रहा हूं सबके नाम, रुको जरा पहले, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्यों है रुकना, क्योंकि विनर माइंडसेट आया है कि नहीं चेक भी तो करना है। कमेंट्स में लिखो जल्दी विनर माइंडसेट अचीव्ड, लिखो तुरंत जल्दी से विनर माइंडसेट अचीव्ड। सर अब हम रेडी हैं आगे की चीज जानने के लिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो, लेकिन must do chapters of class 11 में मैंने आपको ये बता दिया है कि सिर्फ 4-5 चैप्टरों को करने के बाद 12th स्टार्ट हो जाएगी आपकी। तो गाइस जब इतना क्रिस्पली आपकी हेल्प करी है तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए। कमेंट आपको पता ही है आज का वी आर विनर्स या फिर winner mindset, and Google form जो पड़ा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसे ज़रूर फिल कीजिएगा, नहीं तो अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी। अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी तो क्या पता प्यारे बच्चे एक सुंदर लाइफ की जगह एक गंदी जर्नी स्टार्ट हो जाएगी। नहीं करनी कोई भी गंदी चीज़, सिर्फ अच्छे अच्छे काम करने हैं। कैसे? लेके प्रभु का नाम। अब आ गया प्रभु का नाम तो ले लेते हैं उनका नाम। जय बजरंगबली जी। आप जिन भी गॉड को मानते हैं सिर्फ उनकी शरण में सरेंडर कर दीजिए पूरी तरह, ठीक है। उनसे डायरेक्ट कनेक्ट बना लीजिए, सारी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। चलिए भाई अब आए Chemistry. देखो भाई सिर्फ ये 5 चैप्टर्स करने हैं, mole concept, atomic structure, periodic properties, chemical bonding and IUPAC, GOC, isomerism, ठीक है, IUPAC नॉमेनक्लेचर। ये अगर यहाँ आता ना बच्चे तो ये मजा नहीं आता, इसलिए इसको यहाँ करवाया गया है जबरदस्ती, ठीक है। ये भाई अब कोई बोल रहा है पीछे से ये 3 अलग चैप्टर, नो, ये एक्चुअली एक ही चैप्टर है, इसको तोड़ तोड़ के पढ़ाया जाता है, ठीक है। कितने चैप्टर हुए बेटा? 5, 5 चैप्टर्स कर ले, it will take only 1 month. जो ग्लेडिएटर का कोर्स डिजाइंड है, क्यों क्यों एक महीने में हो जाएंगे? वो साइंटिफिकली डिजाइंड ही इतना ब्यूटीफुली किया है विनीत सर ने हिमसेल्फ। जस्ट अगेन फिर बच्चे के बारे में सोचते हुए, बच्चा बन के, तभी तो ये सारी चीजें निकल के आ रही हैं बेटा एकदम परफेक्टली।
पांच चैप्टर्स Chemistry के। अब देखो, सिर्फ पहली और आखिरी बार एक वर्ड यूज करूंगा, अजम्पशन, क्योंकि एक्चुअली तो लाइफ में कोई अजम्पशन है नहीं, स्टार्ट से पूरी लाइफ है ना। बस सिर्फ एक अजम्पशन, ये पांच चैप्टर अगर हो गए एक महीने में, होने तो ही, एग्जीक्यूट तो होगा ही because we are winners, but winner भी तो पहले प्लान तो बनाएगा कि कौन सा प्लान एग्जीक्यूट करना है। तो ये रहा प्लान, आप हो करता धरता, कर दो एग्जीक्यूट। क्या टाइम लगना है भाई? अगर आपको कोई पढ़ा रहा है, है ना, साक्षात अच्छे अच्छे IIT टीचर्स जिनके पास पंद्रह पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, the OG faculties of Kota, the OG faculties of ATP star, समझ रहे हो आप, तो चीज़ें कैसे नहीं होंगी, सब होगा। ठीक, चलिए भाई देखते हैं Physics में क्या है। देखो वेक्टर्स, पिद्दी चुइया था छोटा सा चैप्टर, काइनेमेटिक्स ये ढंग से पढ़ाते ही नहीं ये लोग, पता नहीं भागम दौड़ में लगे रहते हैं, क्या क्या करते रहते हैं। आराम से पढ़ाओ तो बहुत आसान चैप्टर है ये, ठीक है। फिर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन थोड़ा सा हल्का सा टफ है, आई एग्री, अभी बताऊंगा क्यों एग्री कर रहा हूं आपसे। फिर सर्कुलर मोशन, सर्कुलर मोशन का मतलब सर्कल में नहीं घूमना है बेटा। जैसे आप मान लीजिए रस्सी से लट्टू है, घुमा दो, दिख गया पूरा सर्कुलर मोशन सामने। सिर्फ इमेजिनेशन डेवलप करो बच्चे, थोड़ी सी मेहनत लगेगी। तो अगर आपको डेवलप करने में प्रॉब्लम है तो जो आप रील्स यूट्यूब पर नॉनसेंस देखते हो, आप नॉनसेंस नहीं देख रहे हो, आपको दिखवाई जा रही है, ज़बरदस्ती आपको ड्रामेटिक्स में फंसाया जा रहा है through idiotic reels, idiotic video जो लोग बना रहे हैं कि बच्चा इसी में उलझता रहे, इसी में उलझता रहे, तो पढ़ेगा कब बेटा? पढ़ाई करनी भी तो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पढ़ाई नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा। लेकिन ऐसा हम होने नहीं देंगे because we are winners. ठीक, और लास्ट वर्क पर एनर्जी, भाई रोटेशन नहीं करना, नहीं रोटेट कराएंगे आपको, जैसे हो आप वैसे ही रहो, क्या को रोटेट करना है, क्यों किसी के निर्देश सुनने हैं उनके अलावा, सिर्फ उनकी सुनो और अपनी करते जाओ। क्योंकि अब ये चैप्टर्स मिल गए, अब आप देखिए आपको बोला था एक महीना, समझ रहे हो, ऐसे वन वन मंथ के माइलस्टोन्स भी हैं इसमें, वो सारे फीचर्स अभी नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, बिल्कुल नहीं मिलेंगे, क्योंकि आज सिर्फ विनर माइंडसेट बनाना है जो ऑलरेडी बन चुका है, और आज सिर्फ ये देखना है कि yes it is achievable. JEE Main 2025, JEE Advanced 2025 में अच्छी रैंक लाई जा सकती है आज से भी, क्योंकि प्यारे बच्चे बोर्ड्स के टू मंथ्स अगर साइड करते हैं तो पूरा एक साल बचा है, बारह महीने तीन सौ पैंसठ दिन, और एक्चुअली उससे भी ज़्यादा बचे हैं, तो कैसे नहीं होंगी चीज़ें, क्यों नहीं होंगी, बिल्कुल होंगी, बस वो फर्म डिटर्मिनेशन होना चाहिए आप में, वो जज्बा होना चाहिए, yes I will do it with the help of the almighty. ठीक है, चलो भाई Maths पे आते हैं। ओहो ये क्या आ गया, देखो भाई ये मैं बताता हूँ, बहुत मज़ेदार चीज़ है, ये मेरे साथ हुई थी। मैं आपको बताता हूँ मैं कितना पगला था क्लास इलेवन में, मुझसे Physics कुछ भी नहीं होती थी। ऑल्दो क्लास टेंथ में Maths में स्कोर था 98 आउट ऑफ 100 और साइंस में भी था 98 आउट ऑफ 100। साइंस में थ्योरी में थे 100 आउट ऑफ 100, 60 60 में 60 आए थे पूरे, फिर भी कोटा जाके फैल गया। क्यों फैला भाई? सवा दो सौ बच्चों के बैच में पढ़ रहा हूँ, एक हीन भावना आ गई, मुझसे नहीं हो रहा उससे हो रहा है, मतलब वो ज़्यादा होशियार है, समझ रहे हो। 98, 98 मार्क्स वाले के मन में भी हीन भावना आ जाती है जब बगल वाले के क्वेश्चन उससे जल्दी हो जाते हैं, तो, तो बगल वाले को देखना ही नहीं है। क्यों नहीं देखना है सर, कैसे नहीं देखें? यही तो फंडा है बेटा ग्लैडिएटर 2.0 में भी, जो ग्लैडिएटर में भी है, वन टू वन बैच। ना आपको दिखेगा शर्मा जी का लड़का, ना आपको दिखेगी शर्मा जी की छोरी, आपको सिर्फ दिखेंगे आप, क्योंकि you are the star, you are the boss of your life. आपको खुद से कंपटीशन करना है बच्चे, to improve yourself daily and give your best every day. ठीक है, अब देखो हो क्या रहा था भाई, एक सरफेस है, सरफेस पे एक रॉड ऐसे किसी ने टिका रखी थी। अब मैं कितना प्यारा बच्चा था आपकी तरह, मैं नॉर्मल उस पर ना ऐसे लगाता था, ऐसे, ठीक है, इस तरीके से। भाई ये तो गलत है ना, क्योंकि फोर्स तो यहां से लग रही है, ये राइट है। तो क्या किसी ने मेरा हाथ थामा? नहीं भाई, 225 बच्चे, किसे फर्क पड़ रहा है, किससे क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, एक रैंक ही तो कम होगी, कोई और दे देगा वो रैंक। क्यों, क्यों एक रैंक कम होनी चाहिए? क्यों एक बच्चे का कॉलेज अच्छा नहीं होना चाहिए? क्यों, क्यों एक्सेप्ट करें मैं ये चीज, क्यों करें? और कोटा की एक बहुत रिनाउंड इंस्टीट्यूट में पढ़ा था, रैंक आई, Maths बहुत अच्छी मिली, Physics भी अच्छी मिली, Chemistry भी अच्छी मिली, लेकिन क्या नहीं मिला? वो हाथ, जिसकी वजह से शायद वो रैंक और रिफाइन हो जाती, या एटलीस्ट मैं ऐसी गलतियां तो नहीं करता बेटा। आप ये तो समझो, ये तो बिल्कुल ही बेसिक गलती है, तो ये बेसिक गलती 98 मार्क्स वाले से कैसे हो सकती है? कैसे हो सकती है जब टीचर अच्छा नहीं था या टीचर का इंटेंट अच्छा नहीं था? नहीं, टीचर अच्छे हैं सब, टीचर का इंटेंट अच्छा है, बैच साइज था प्रॉब्लम। सवा दो सौ बच्चों को पढ़ा रही है, भेल चाल हो रही है, सब्जी मंडी बन गई है, कुछ पता ही नहीं पड़ रहा है हो क्या रहा है। और यही हरकत ट्वेल्थ में भी हुई, Chemistry में, ट्वेल्थ में Chemistry में आई inorganic chemistry, salt analysis, metallurgy, S P D F, JEE advance में चार पांच क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं उनसे मिला मिलू के। हुआ क्या, 3 महीने तक सुंदर सुंदर नोट्स बनाए, नीले काले हरे पीले रंग बिरंगे पेन से, ताकि अच्छी फील आए। फ्लोरेसेंट कलर देखते हैं ना, ब्राइटनेस फील अच्छी आए, सिर्फ फील ही आगे रह गई, बंद कर दी वो कॉपी। और उन कुछ हद तक के एचओडी सर को तो क्या मतलब है कि कोई पढ़ रहा है कि नहीं। भाई अगले दिन यही नहीं पूछा किसी से कि बेटा आपको कल का समझ आया क्या, आपको आया कि नहीं आया, प्रॉब्लम है तो क्लास के बाद 2 मिनट दे दूं क्या मैं आपको? नो भाई, आज का तामझाम चालू करो, कोई मतलब ही नहीं है। तो हमारे पास ग्लैडिएटर 2.0 में, ग्लैडिएटर में, या आप ATP STAR के किसी भी स्टार बैच में इंक्लूडेड हो, इन्वॉल्व हो, और जब आप इन्वॉल्व होगे तो जब किसी भी चैप्टर का, किसी भी सब्जेक्ट का एक लेक्चर जाता है ना बच्चे, तो अगले दिन सबसे पहले उसका रिव्यू लिया जाता है, समझ पा रहे हो? और सेम डे जब वो लेक्चर फिनिश हो रहा होता है तब उसका री रिव्यू दिया जाता है, because we work on re ensuring, ना तो श्योर ना इंश्योर, सिर्फ री इंश्योर कि गलती से भी गलती होने नहीं देंगे। क्यों होने देनी है गलती भाई, हमने कर ली ना जितनी करनी थी, हमें गाइडेंस नहीं मिला, किसी ने हाथ नहीं थामा, लेकिन हम है ना हाथ थामने के लिए विनीत सर के थ्रू आपके साथ पूरी ATP STAR टीम लगी हुई है। आप देखो तो कितनी सुंदर सुंदर चीजें लेके आए हैं आपके लिए।
कितना दिमाग लगा लगा के बनाते हैं ये, बिल्कुल बच्चे की तरह सोच के एक एक स्लाइड, ताकि बच्चा कनेक्ट कर पाए। हाँ जी, तो फुल कनेक्ट हो गया है, रॉन्ग हो चुका है ये, राइट हो चुका है ये। तो जब राइट पाथ पे है, विनर माइंडसेट पे हैं, तो एक बार बच्चों फिर से फुल जोश में लाइक एंड कमेंट कर दीजिए एंड Google form भर दीजिए, because that can change your life. ऐसी अपॉर्चुनिटीज बेटा बार बार नहीं आती हैं। इट इज़ नॉट पॉसिबल या इम्पॉसिबल वाली बात नहीं है, हो सकता है दोबारा आए, लेकिन अगर वो दोबारा आई आज से चार साल बाद तो दोगे कैसे JEE का एग्जाम? IIT में जाओगे कैसे, या किसी भी अच्छे कॉलेज में जाओगे कैसे? और नहीं जाओगे तो अमेजिंग लाइफ कैसे होगी? अमेजिंग एटीपीएन, तो अमेजिंग लाइफ चाहिए, है ना? तो बॉस अमेजिंग लाइफ चाहिए तो एक लाइक तो अब फिर से बनता है, एंड एक Google form भरना तो फिर से बनता है, और कमेंट तो बनता है। अब अमेजिंग लाइफ चाहिए, बहुत बढ़िया। चलो अगला तामझाम देखते हैं। अब आ गए भाई मैथमेटिक्स की बात करते हैं। सॉरी तो होती ही नहीं, डर बैठा रखा है बुरी तरह दिमाग में कि होगी नहीं, होगी नहीं। अरे भाई क्यों नहीं होगी, क्यों नहीं होगी? क्या क्लास टेंथ में नहीं होती थी? बिल्कुल भी नहीं होती थी क्या? फर्स्ट क्लास में जो एडिशन सिखाया अब आज उसे कर पाते हो ना। आज आपसे कोई पूछ ले twenty three plus forty three कितना होगा, फटाक से बोलोगे ना डबल सिक्स। क्यों? फर्स्ट क्लास में बोल पाते नहीं, समझ रहे हो? बार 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 वो चीज आई, कंटिन्यूसली आई ना addition, repeat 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 repeat, चीजें याद हो गई। तो आपको करना क्या होता है बेटा मैथमेटिक्स में? Practice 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 practice. जब तक प्रैक्टिस नहीं होगी परफेक्ट, आप कैसे बन जाओगे परफेक्ट? प्रैक्टिस कैसे होगी वो भी अभी बता दूंगा। अब देखो one two three four, only four chapters. Logarithm पढ़ लो, लॉगरिथम में थोड़ा सा आपका बेसिक टेंथ क्लास का जो यूज आता है वो भी आ जाता है बच्चे। ट्रिगोनोमेट्री में कंपाउंड एंगल्स, फॉर्मूले ही नहीं याद होते सर, याद करने का तरीका भी बता दूंगा अभी। ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन और सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स, जो प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल्स के नाम से भी जाना जाता है। मुझे पता है बहुत फॉर्मूले हैं, अभी बता रहा हूँ याद करने का तरीका। फिर एक और बिल्डिंग ब्लॉक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। हाँ भाई, इसमें वो कॉम्प्लेक्स नंबर वाला पार्ट नहीं करना है, वो क्वाड्रेटिक नहीं होती है, वो अलग डायमेंशन है पूरी, वो क्वाड्रेटिक नहीं है, वो कॉम्प्लेक्स नंबर है। And sequence and progression, sir ये तो मैंने टेंथ में भी किया है, इसे तो मैं फोड़ चुका हूँ सर, मेरी बैंड तो इन दोनों ने बजा रखी है। तो भाई जिसने आपकी बैंड बजाई है आज हम उसकी बैंड बजा देंगे विद इन थर्टी सेकेंड्स, ठीक है। तो जब बैंड बजने वाला है तो शोर तो होगा ही, जोश हाई होगा ही, जोश हाई है तो बच्चे फटाफट से क्या करना है आपको मालूम है, हाई जोश में तो लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, है ना। कमेंट में बताइए कैसा जोश है आपका, ठीक है। कमेंट में ये भी बताइए कि अभी आपको तीनों सब्जेक्ट्स के जो चैप्टर्स दिखाए गए हैं, आपको कौन से चैप्टर में प्रॉब्लम है। अब सुनो, ये मत लिखना सर रोटेशन नहीं आता या स्ट्रेट लाइन नहीं आती, उनकी बात ही नहीं करनी, जिसकी बात हो रही है स्ट्रिक्टली वहीं रहो। समझ रही हो बात को कि अगर आपका काम इस समय बोला गया भाई लॉगरिथम आता है कि नहीं आता है तो कुछ नहीं लिखना है कमेंट में, टाइम वेस्ट नहीं करना है, value your every second. Quadratic नहीं आता है लिख दीजिए क्वाड्रेटिक नहीं आता, आपकी अटेंडेंस भी लग गई।
लाइक करके आ ही चुके हो, पहले लाइक करा, श्योर करा, कमेंट करा, क्वाड्रेटिक नहीं आती, री इंश्योर नहीं हुआ अभी, अभी इंश्योर हुआ है। और Google form जो पड़ा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जैसे ही वो आपने फिल किया, हो गई आपकी IIT की तैयारी की री इंश्योरिंग, बिकॉज तुरंत आप बन गए ATP STAR फैमिली का हिस्सा। ठीक है, जो बच्चों के लिए लगी हुई है पूरी जान से। बहुत बढ़िया, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई है ना, आराम से क्लियरली। कॉपी पेन आपके पास है ही, ये सब मुझे रिमाइंड ही नहीं करना पड़ता है अब, क्योंकि आप प्योरली एटीपीएंस बन चुके हो। ठीक है, विनर माइंडसेट के साथ। अब देखिए, अच्छा रुको रुको रुको, एक मिनट वापस आते हैं इस पर। हाँ, कोई बच्चा कह रहा था कि सर फॉर्मूले याद नहीं होते। देखो बच्चे, अभी मैंने आपसे क्या कहा, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। फॉर्मूलों को बोल बोल के याद नहीं किया जाता है, लिख लिख के याद करो। लेकिन अगर आप सर मक्कारी दूं अगर मैं, तो क्या करोगे, मुझे कैसे पकड़ोगे? बताता हूं, रुको, पीछे चलने दो आराम से, कैसे पकड़ूंगा। ये रहा कर्सर, कहाँ घूम रहा होगा ना माउस का, वो भी पकड़ लेंगे इससे। तो ये तो आप सोचिएगा ही मत कि कैसे पकड़ेंगे। सर चलिए मान लिया आपकी बात कि हम भी आजकल थोड़े होशियार हो चुके हैं कि आपने इस तरीके से तो हमें पकड़ लिया, लेकिन हम लिख रहे हैं कि नहीं लिख रहे हैं ये कैसे पता पड़ेगा? बेटा फॉर्मूलों की फोटो मंगाएंगे चार्ट सपोर्ट नंबर पे डेली, और उसके बाद लाइव जूम मीटिंग में जैसे ही मौका लगेगा तुरंत अपने सामने लिखवाएंगे बिठवा के। मैं यहाँ के मेंटर्स और यहाँ के टीचर्स जो educators हैं यहाँ, समझ पा रहे हो, इस लेवल तक पे काम होता है यहाँ। कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके हो जाए, क्योंकि लेट्स से आपने किसी एक्स डेट पे बोला भाई ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले सर मुझे नहीं याद हो रहे, तो हम लेंगे maximum x plus some days, that could be seven days और इवन वन डे और इवन फिफ्टीन डेज, बट इतना होगा वो प्लस सम डेज कि आपको ये नहीं लगेगा कि इतने दिन हो गए अभी तक याद क्यों नहीं हुए, समझ रहे हो। और वो जो भी सम डेज होंगे डेली डेली आपसे फोटो मंगाई जाएगी और फिर एट्थ डे पे होगी आपकी टेस्टिंग, तो मालूम पड़ जाएगा अगर आपने मक्कारी करी होगी। इसीलिए तो है बुलजाई मेंटरशिप। क्यों है बुलजाई मेंटरशिप? कि आपसे गलती होगी बच्चे, क्योंकि आप छोटे हो अभी, आप इमेच्योर हो, थोड़ी सी गाइडेंस की कमी है, तो जो गाइड कर रही है तो उसका काम है देखना, आपको तो सिर्फ काम करना है। ठीक है, तो अब काम भी कर लिया, प्रैक्टिस भी कर ली, सर फॉर्मूले भी याद हो गए, विनर माइंडसेट था ही, इलेवेंथ क्लास का जो भी ताम झाम चाहिए था ट्वेल्थ में जाने के लिए वो भी रेडी हो गया। तो भैया जब इतना सारा मिल गया तो एक लाइक तो फिर से बनता है, है ना, एक कमेंट फिर से बनता है। Let's go to class twelfth now. ठीक है, बहुत बढ़िया। एंड कैसे जाओगे? थ्रू ग्लैडिएटर 2.0, उस तक कैसे पहुंचोगे? सर हमें पता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, हम भर चुके हैं फॉर्म सर, डोंट वरी। बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छे प्यारे एटीपियंस। अब देखो, ये मेरी रियल स्टोरी है।
IIT JEE 2009 का एग्जाम मैं दे रहा था, मेरा नाम Nimish है, that is not important. देखो मेरा नाम क्या है, that is not important, the main thing is इसके थ्रू समझाना क्या है। भाई JEE Advanced का पेपर दो शिफ्ट में होता है, अभी आएंगे JEE Mains पे भी आएंगे, चिंता मत करो। यहाँ से कुछ मैसेज देना चाहता हूँ मैं आपको जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन घंटे का पहला पेपर होता है नाइन टू ट्वेल्व, फिर दो घंटे का गैप, फिर दो से पाँच। अब भैया नाइन टू ट्वेल्व का जो पहला पेपर था, ये भाई साहब आ गए एलिप्स का छोटा सा पिद्दी सा क्वेश्चन, एक्चुअली पिद्दी है। 26 minutes I invested on this question, eventually I did it and ये ठीक भी हुआ, लेकिन कितना टाइम गया? 26। क्या पूछ रहे हो बच्चा, क्या पूछ रहा है मास्टर जी सिलेक्शन कैसे हुआ, चीटिंग वीटिंग कर ली है किसी की? नहीं भैया, 26 मिनट तक I fought with this question like a warrior, like a gladiator. Hero बन रहे हैं कि मजा आ रहा है, हाँ हाँ हम क्वेश्चन को फोड़ देंगे, मजा आ रहा है, फोड़ दिया और खुशी हुई, लेकिन है बेवकूफ एक नंबर के। क्यों? गाइडेंस नहीं मिली, not to waste time on single question नहीं हो रहा है तो पूरे पेपर पे घूमने के बाद वापस आओ अगर इजी भी हो तो। ये गाइडेंस नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? क्योंकि पढ़ रहे थे सवा दो सौ बच्चों के बैच में, दो साल पढ़ा था पूरा, एक दिन भी कभी पेपर अटेम्प्टिंग strategy पे कोई डिस्कशन ही नहीं हुआ कि पेपर अटेम्प्ट कैसे किया जाता है। साक्षात गवाह हूं इस चीज़ का, ठीक है। कोई strategy नहीं, कुछ नहीं, सारी strategy उनके लिए जो टॉप हंड्रेड में आने वाले हैं, ताकि उनकी फोटो लगा लगा के मार्केटिंग हो जाए, ड्रामेटिक्स में फंसा दें बच्चों को। भाई मेरी रैंक आई है, अभी दिखा दूंगा कितनी आई है, बट वो और अच्छी भी तो हो सकती थी। आपको मुझसे प्रॉब्लम क्या थी? मैं आपके लिए क्या एक कस्टमाइज बच्चा नहीं था? क्या मैंने आपको एक रैंक नहीं दी? क्या मैंने आपके इंस्टीट्यूट के लिए कुछ किया नहीं? तन मन धन से आपका काम करके आता था, बट मुझे क्या मिला बदले में? नो strategy, नो गाइडेंस। इसीलिए तो बुल्सआई मेंटरशिप इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि भाई कोई तो बताए करना क्या है और करना कैसे है। हम तो रेडी हैं करने के लिए, हाथ तो थामे कोई। तो हाथ थाम लिया बेटा विनीत सर ने, और फिर जब हाथ थाम लिया है तो क्या होने वाला है? लाइक होगा, कमेंट होगा, thank you Vineet sir बोला जाएगा कमेंट में, एंड Google form भरा जाएगा। अब देखो, सिर्फ इसलिए नहीं ला लिया ये। अब देखिए, अब बजरंगबली जी का रोल आया बीच में, कैसे बताता हूं आपको। 26 मिनट तक यार ये मेरा प्यारा बच्चा लड़ाई करता रहा, जीत भी गया। तो अब मैं इसमें थोड़ी शक्ति डाल देता हूँ। 34 मिनट्स में 81 मार्क्स की Maths आई थी पेपर वन में, 77 की वाज फिनिश्ड, 77 की अटेम्प्ट हो चुकी थी, गोले भर चुके थे, समझ पा रहे हो? एक क्वेश्चन 26 मिनट में और करीब 17 18 20 सवाल 34 मिनट्स में। तो ये पावर आती है, इसे एक्चुअली बच्चे बोलते हैं सेकेंड विंड, ठीक है। आप गूगल पे सर्च कीजिएगा सेकेंड विंड का मतलब क्या होता है, फिर कमेंट्स में लिखिएगा, जिसको पहले से पता है वो लिखिए, बाकी लोग सर्च करके लिखेंगे, ठीक है। चलिए भाई, JEE Advanced 2009 का आप पेपर भी दे दिया, ठीक है। अब पेपर देने के बाद क्या हुआ, भाई रैंक आ गई थ्री फोर टू नाइन, बहुत बढ़िया, मजे आ गए, शानदार। हीन भावना आ गई थी रिजल्ट वाले दिन, हीन भावना समझ रहे हो, उसकी तो पाँच सौ, उसकी तो चार सौ, IIT दिल्ली जाएगा, बॉम्बे जाएगा, कंप्यूटर साइंस मिल गई, हम तो झूल गए, हमारा क्या होगा, हम तो बर्बाद हो गए। गंदे गंदे थॉट्स। डैडी मुझे तो रिपीट करना है, प्यारे पापा से कहा मुझे तो रिपीट करना है, मुझे बेटर रैंक लानी है, मैं ला दूंगा अगले साल। पता है पहला क्वेश्चन क्या पूछते हैं, अच्छा मेरे प्यारे बच्चे बैठ, बहुत शांत स्वभाव के हैं, बहुत शांत, ठीक है, वैसे गुस्से वाले हैं लेकिन शांत हो जाते हैं जब मैं बात कर रहा होता हूँ तो। प्यारे बच्चे मेरे पास बैठ, अगले साल अगर रैंक नहीं आई, गलती से भी कुछ भी हो गया तो क्या करेगा? अब आप सोचिए कितना नेगेटिव सवाल है, लेकिन ये एक्चुअली बहुत पॉजिटिव सवाल था। मैंने उनसे क्या कहा, पापा चलो रुड़की, अभी कोई ड्रॉप नहीं लेना, अभी चलो, और जाके रजिस्ट्रेशन करा दिया सेम डे, ठीक है। And I am literally thankful to God to again come to me in the form of my father, जिनकी वजह से मैं IIT रुड़की पहुंचा और आज आपको अच्छी शिक्षा देने के लायक बना हूं। समझ रहे हो बच्चों बात को? तो the thing is always cherish the things that you have. जो चीज़ नहीं है वो अचीव करने की कोशिश करो ना, उसको लेकर रोना क्यों करते आपको पूरे दिन भर रोना क्यों है? क्यों क्राई करेगा कोई चाइल्ड? नहीं करेगा कोई क्राई, कोई चाइल्ड अब क्राई बिल्कुल भी नहीं करेगा, ठीक है। तो अब भाई IIT में रैंक भी आ गई, सुंदर सी IIT में जा भी चुके हैं, तो बॉस जब IIT में पहुंच गए हैं तो क्या होगा, मस्ती होगी, मस्ती होगी। तो IIT में पहुंचना है, सपना पूरा करना है, तो Google form भर दीजिए, उस सुंदर सुनहरे सफ़र की शुरुआत आज ही से कर दीजिए। इलेवेंथ क्लास वाले बच्चे भी कर सकते हैं अप्लाई, एंड जो ट्वेल्थ में हैं अभी वो भी अप्लाई कर सकते हैं फॉर अर्ली ड्रॉपर बैच। दोनों के लिए ये customized time table, personal mentor, ये सारी चीज़ें हैं। But the important thing is ना, वही बात, फीचर सारे बताने की सेंस नहीं है कोई, क्योंकि आपको दो दो लाइंस में सारी चीज़ों का क्रक्स समझा दिया है और आप हो प्यारे एटीपीएंस, फ्यूचर आईआईटीएंस, तो आप क्रक्स तुरंत समझ जाते हो, ठीक है। अब भाई सारा तामझाम हो गया, ट्वेल्थ क्लास में आ गए, ठीक है। अब ट्वेल्थ क्लास में आने के बाद क्या हुआ सर, अब आते हैं मुद्दे की बात पे कि सर JEE Mains कैसे क्लियर होगा, क्योंकि सर JEE Mains नहीं हुआ तो JEE Advanced दे ही नहीं पाएंगे, और JEE Advanced दे ही नहीं पाए तो कैसे जाएंगे IIT में, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं Physics की। देखिए ब्रॉडली Physics कैटेगराइज्ड है पांच थंब टॉपिक्स में, ठीक है, पांच बोल्ड ब्लॉक्स में है वो। भाई ब्लॉक नंबर वन ये ट्वेल्थ क्लास का है, जानने की जरूरत नहीं है अभी इलेवंथ वालों को, ये ट्वेल्थ वाले सुन लेंगे, ठीक है। इलेवंथ वालों आपका काम हो गया अभी, अभी आप दिल थाम के बैठे रहो, आपके लिए एक और सरप्राइज लेके आने वाले हैं अभी इसी में। मैकेनिक्स देखो आपकी आ गई चीज, काइनेमेटिक्स से लेकर रोटेशन तक छब्बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट सवाल आ रहे हैं JEE Advanced में, इससे ट्वेंटी सिक्स परसेंट बेटा, वन फोर्थ से भी ज्यादा पेपर।
35.5% इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाला जो यूनिट है और मैग्नेटिज्म वाला जो यूनिट है, ठीक है। केटीजीएन थर्मोडायनेमिक्स सर 11.8 ये छोड़ दूं? नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं छोड़वाएंगे अभी, रुको रुको सुनते जाओ। मॉडर्न Physics, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, भाई बहुत ईजी, मॉडर्न Physics तुरंत होती है। केटीजी थर्मो फॉर्मूले याद हो गए, तुरंत होती है। ये बड़ी है, थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन अगर बॉस आपने 60 टू 70% सिलेबस बेटा अच्छे से कर लिया, अभी सिर्फ Physics पे रहते हैं, एंड इसकी बात होने का मतलब है तीनों की हो गई ऑटोमेटिकली। भाई आपने किसी भी सब्जेक्ट का अगर 70% जो कोर्स है JEE Mains का और JEE Advanced का स्पेसिफिकली, ठीक है, JEE Mains में थोड़ा सा आपको 80% करना पड़ेगा, अभी बताता हूँ क्यों। Let's talk about JEE Advanced first, क्योंकि जब तक IIT का माइंडसेट नहीं बनेगा JEE Mains को फोड़ने की एनर्जी कहाँ से आएगी, है ना। तो अभी बनवाते हैं IIT का माइंडसेट। भाई बहुत बेवकूफ़ बनाया जाता है, सारा कोर्स पढ़ लो, सारी चीज़ें पढ़ लो तभी होगा। क्यों? 70% सिलेबस पढ़ो और बहुत अच्छे से उसे फोड़ दो कि एटलीस्ट उस 70 में से 70% मार्क्स आ जाएं। भाई 70% का 70% कितना होता है? 49%। अब मेरे मार्क्स कितने थे 2009 में? 224 आउट ऑफ 486। भाई कैलकुलेट कर लेना, 44 से 45% के बीच में बैठती है ये कहानी, समझ रहे हो बात को। 45% पे भी IIT मिल गई, तो आपको तो सिर्फ जो कर रहे हो उसे एग्जाम वाले दिन सही कर देना है। बात समझ में आई प्यारे बच्चे? जो कर रहे हो उसे सही कर दो। और अगर आपने 70% में से 80% सही कर लिया, 56% मार्क्स बेटा, फिर तो धूम धड़ाका भूम भड़ाका IIT में पहुंच गए, ठीक है। तो ये आपको पूरी कहानी समझ में आ गई। कुछ इसमें से इजी है, कुछ इसमें से टफ है, वो सब आपको पता पड़ता जाएगा, क्योंकि ये आपके लिए भी जानना इंपॉर्टेंट नहीं है कौन सा टफ है, वो तो टीचर का काम है टफ बताना, ठीक है। अब Physics से ही ये कॉन्फिडेंस आ गया कि IIT हो सकती है एक साल में, अंडर 500 रैंक भी लाई जा सकती है। तो जब IITian माइंडसेट बन चुका है विनर माइंडसेट वाले प्यारे एटीपीएन का, तो बस एक लाइक तो फिर से बनता है। एंड कमेंट क्या करेंगे अब, IITian माइंडसेट अचीव्ड, ठीक है। और क्या करेंगे अब इसके बाद, सर ग्लेडिएटर 2.0 का जो फॉर्म है, Google form ऊपर जो पड़ा है वो भर देंगे, मत चिंता करिए आप। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो भाई आगे देखते हैं बस में क्या तामझाम है, इसका काम हो गया। अब आते हैं Chemistry पे। भाई देखो Chemistry में होती है तीन ब्रांच, एक ऑर्गेनिक Chemistry, एक इनऑर्गेनिक Chemistry और एक फिजिकल Chemistry, ठीक है भाई। अब तीनों के आपके लिए मैक्सिमम वेटेज के टॉपिक्स लिख दिए हैं। देखो इनऑर्गेनिक में सिर्फ दो ही चैप्टर हैं, कहाँ का एसपीडीएफ, कहाँ का क्या, कहाँ का क्या, नहीं कुछ नहीं। बच्चों इसको ध्यान से देख लो, इसको नोट कर लो या इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यही है दुनिया। और क्यों इतना कॉन्फिडेंटली मैं बोल रहा हूँ, भले मैं तो Maths पढ़ाता हूँ, क्योंकि ये सब डिजाइन किया है ATP STAR की ओजी कोटा फैकल्टीज ने।
ऑर्गेनिक तो साक्षात विनीत सर ने किया है, ठीक है, और इनऑर्गेनिक और फिजिकल Chemistry निखिल सर ने की है और मोहित सर ने की है, ठीक है। Very highly experienced teachers, just like everybody else in ATP star। समझ रहे हो बात को आप? तो अब आपको क्या क्या मिल रहा है? ग्लैडिएटर 2.0 मिल गया, बुल्सआई मेंटरशिप मिल गई, एक्सपीरियंस प्लस एनर्जेटिक टीचर्स मिल गए, आपके जैसे छोटे बच्चे जैसा सोचने वाले टीचर मिल गए, हाथ थाम लिया किसी ने आपका, आपको रोने नहीं दे रहे हैं। तो बॉस किस चीज़ का वेट है? फटाफट से फॉर्म भरो, ग्लैडिएटर 2.0 में एनरोल करो, काम खत्म और नई जर्नी की शुरुआत करो, जो रुकेगी कहाँ? IIT के दरवाजे पे, जो आपके लिए ऑलरेडी खुल चुके हैं, सिर्फ आपके प्रवेश की डेट आनी रह गई है, ठीक है। बहुत बढ़िया, ये भी देख लिया आपने। अब मॉडरेट, भाई देखो मॉडरेट की कहानी तो यहां फंसते हैं हम। ये तो आपको सब बोलते रहेंगे, ये मैक्स वेटेज है, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, लेकिन आप देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं आपको। ये जो एक स्लाइड है मॉडरेट वाली, भाई मॉडरेट चैप्टर्स लिख दिए आपके लिए, and one more thing, moderate के साथ मिनिमम वेटेज भी लिख दी। सर मिनिमम वेटेज है तो छोड़ ही देता हूं, नहीं, करना सब है जितना मैक्सिमम पॉसिबल हो सके, क्योंकि भाई अगर मिनिमम वेटेज वाले से एक आसान क्वेश्चन आ गया छोटे से फॉर्मूले से और वो किसी और ने कर दिया, आपसे नहीं होता, आप पीछे हो जाओगे ना। देखो कैसे भाई, जीओसी आइसोमेरिज्म नहीं आती है, जीओसी नहीं आती है, plus M plus I effect नहीं आते हैं, तो बेटा आगे करेगा कैसे चीजें? तो देखिए एक्चुअली कहानी स्टार्ट होती है यहां से। मिनिमम वेटेज वाले को फोड़ो सबसे पहले, तो नींव बनाओ, ठीक है, नींव बनी, नींव बनने के बाद आओ मॉडरेट पे, बेस बना, ठीक है, बेस बन गया, ये रही छत, काम खत्म, पूरा मकान बन गया। समझ में आ रही है? एंड मकान क्या है? IIT या एक बहुत अच्छा कॉलेज जिसमें आप जाना चाहते हो, आपका ड्रीम कॉलेज, ठीक है। It could be an NIT, it could be an IIT, it could be BITS का कॉलेज, कोई भी कॉलेज हो सकता है जहां आप जाना चाहते हो, ठीक है। बट IIT जाने का सपना सबका होता है, मेरा भी था, पूरा हो गया, थोड़ा लक ने फेवर कर दिया, थोड़ी पॉलिशिंग की गई टीचर्स के द्वारा, थोड़ा सेल्फ इनपुट भी दे दिया, एंड बजरंगबली जी की कृपा थी, ठीक है। तो जब आप बच्चे हार्डवर्क करोगे तो उनकी कृपा रहेगी, ठीक है। तो देखो फिर उनका नाम आ गया, तो जय बजरंगबली जी। अब आप भी कमेंट्स में लिख दीजिए जिन गॉड में आप बिलीव करते हैं। और इसके बाद आपको पता ही है, लाइक कमेंट आ भी गया, और सर फॉर्म भर देंगे, चिंता मत करिए, जो इन्होंने नहीं भरा है वो भी भर देंगे, हम अपने फ्रेंड से भी भरवा देंगे। बहुत बढ़िया, चलिए भाई ये भी हो गया। अब आते हैं भाई मैथमेटिक्स पे। हाँ भाई अब अपनी फील्ड पे आते हैं थोड़ी देर के लिए, ठीक है। Physics बता दी, Chemistry बता दी। भाई देखो इलेवेंथ क्लास वाले बच्चे बहुत ध्यान से सुनना सब कुछ। भाई फिर वही पहले आई मैथ्स वेटेज, ठीक है। ट्वेल्थ वाले बच्चे जो ये वीडियो देख रहे हैं उनको पता है क्या कहानी है भाई। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का मतलब इलेवेंथ वालों होता है straight line, circle, parabola, ellipse, hyperbola, ठीक है। वेक्टर्स इन थ्री डी ट्वेल्थ का, डिटर्मिनेंट मैट्रिसेस ट्वेल्थ का, कैलकुलस बहुत डेंजर बोल रहे हैं ट्वेल्थ वाले, अरे सर वेरी टफ, बहुत टफ है, तो रुको।
प्रोबेबिलिटी। अब देखो ये जो भी चैप्टर्स लिखे हैं, जिस भी बच्चे को टफ लगते हैं, पहले तो मैं बताता हूं क्यों टफ लगते हैं। देखो मॉडरेट वेटेज है ना, इसको भी छोड़ो, ये देखो ये इनकी रिस्पेक्ट ही नहीं है। क्यों नहीं है सर? लॉगरिथम से तो एक ही क्वेश्चन आया है पिछले सात आठ साल में JEE Advanced में, कभी गलती से इक्का दुक्का और आ जाता है। और ट्रिग्नोमेट्री तो सर आए नहीं आए, होनी तो है ही नहीं, बहुत फॉर्मूले हैं। क्वाड्रेटिक भी सर पता नहीं टेढ़े मेढ़े पूछ लेते हैं, कभी न्यूटन फॉर्मूला पूछ लेंगे, कभी कुछ। सुनो अभी क्या समझाया था, जर्नी कहाँ से स्टार्ट होनी है, यहीं से स्टार्ट होनी है। अगर ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले नहीं आते हैं आपको, ट्वेल्थ वाले सुनना बहुत ध्यान से, तो कर लेना कैलकुलस। क्यों नहीं होती है कैलकुलस, पहले ये सोचो और फिर सीधा एग्जीक्यूट करो उसको, जिससे वो प्रॉब्लम खत्म हो जाए। तो भाई नींव ही गड़बड़ है तो मकान तो डगमगाएगा ही ना, कैसे स्टिल खड़ा रहेगा। अब देखो हो गए ना एकदम सीधे, अब हिला के दिखा दे कोई, कोई नहीं हिला सकता आपको, आपके इरादों को, क्योंकि आप स्टार हो अपनी लाइफ के, आप बॉस हो अपनी लाइफ के, आप प्यारे एटीपीएन हो, फ्यूचर IITian हो। तो आप जब पूरा IITian माइंडसेट बन चुका है, कैसे IIT क्लियर होनी है, कैसे सारी चीज़ें होनी है, जब आपको ये समझ में आ गया है तो भैया अब आगे की कहानी तो आपको मालूम है ना, बोलूँ क्या सर? एक बार बोल दीजिए, आपके मुँह से सुनने में अच्छा लगता है। ठीक है भाई, तो फुल जोश में लाइक कर दीजिए, कमेंट्स आपको पता ही है सारे बहा दीजिए, एंड Google form भरना मत भूलिएगा, क्योंकि कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी जिसे बाद में आप रिग्रेट कीजिएगा। ओके, बहुत बढ़िया भाई, तो मिनिमम वेटेज हो गई, बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक सीख लिए। अब आते हैं इधर एक और एडिशनल चीज, देखो इनका सेंस बताता हूं अभी हर एक का क्या क्या है। सीक्वेंस एंड सीरीज तो इंडिपेंडेंट टॉपिक है भाई, अगर बायनोमियल थ्योरम नहीं आती है और उससे पहले पीएनसी नहीं आती है, अगर एनसीआर का मतलब नहीं पता है तो बायनोमियल कैसे करोगे, है ना। पीएनसी नहीं आती है तो प्रोबेबिलिटी कैसे करोगे, लिंकेज, चेन रिएक्शन है पूरी। कॉम्प्लेक्स नंबर अगेन इंडिपेंडेंट, इसीलिए मॉडरेट में डाला है। मॉडरेट में बेटा ये है कि इससे क्वेश्चन आ सकता है, और अगर इसको अच्छे से कर लिया तो हो सकता है इजी वाला टप गया तो कर देंगे ना उसे। ठीक है भाई, अब देखिए, अब आपने क्या क्या पढ़ लिया, पहले आपने बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक पढ़ लिए सारे के सारे, तो ये तो खत्म हो गई। ये है क्या उसके बाद जब आपने लॉगरिथम, क्वाड्रेटिक, ट्रिग्नोमेट्री, सीक्वेंस, ये चार चैप्टर सीख लिए तो ये तो सरेंडर्ड है उनके आगे। अब आपने पीएनसी सीख ली, बाइनोमियल सीख लिया, लो फ्री में एक और तैयार है ना भाई। अगेन टोटली इंडिपेंडेंट। ये है मेन कहानी coordinate geometry. Sir straight line ही नहीं होती मुझसे तो, क्यों नहीं होती? क्योंकि सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स आपको अच्छे से नहीं पढ़ाया जाता। पहला बेस है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल, फिर अगला बेस है स्ट्रेट लाइन, वो हुई तो सर्कल होगा, सर्कल हुआ तो पैराबोला होगा, पैराबोला हुआ तो एलिप्स होगा, एलिप्स हुआ तो हाइपरबोला होगा। तुरंत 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 बात समझे प्यारे बच्चे। तो अब आपको पूरी तरह ओवरऑल पिक्चर क्लियर है। अब देखिए आपने Physics देख ली, Chemistry देख ली, मैथमेटिक्स देख ली, कमेंट में जिस भी चैप्टर में प्रॉब्लम है वो लिखते जाइए। एंड सिर्फ चैप्टर का नेम मत लिखना, आप साथ में प्रॉब्लम लिखिए कि क्वेश्चंस नहीं होते या फॉर्मूले याद नहीं होते या सर पता नहीं दोनों चीज़ हो रही है लेकिन एडवांस के नहीं हो रहे, मेंस के पीवाई क्यू नहीं हो रहे। इतनी शार्प क्रिस्प बात करनी है आपको, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट, लंबी लंबी रामायण नहीं। सर सर ने क्वाड्रेटिक दस दिन में पढ़ाया, नो टाइम कहाँ है बच्चे, quadratic this problem that's it, बस बढ़िया, शॉर्ट में आंसर लेंगे हर चीज़ का। तो जब इतना टाइम सेव हो रहा है, इतना टाइम आपका बचा दिया बच्चे, तो दस सेकंड तो मैं भी डिजर्व करता हूँ ना। किसके लिए? सर हमें पता है Google form के लिए हम भर रहे हैं अभी तुरंत, अगर नहीं भरा है किसी ने तो बच्चों भर दीजिए। एंड जो सेशन में लेट आए हैं, अटेंडेंस आपको पता है कैसे लगाई जाती है, लाइक करके, कमेंट करके एंड Google form भर के। Google form किसका है? ग्लैडिएटर टू पॉइंट होगा, that will change your life. ठीक है, अब आते हैं, ये तो बेसिक स्ट्रक्चरिंग हो गई JEE Mains और JEE Advanced की। अब थोड़ी सी स्पेसिफिक बात करते हैं, बस वो कहानी रह गई, एडवांस की तो हो ही गई सेवेंटी परसेंट सिलेबस। अब देखो भाई, ये है वो निचोड़। अब जो तीनों के मैक्स वेटेज है उन पे आते हैं। भाई ये देखो, आपको क्या लग रहा है, जो मैक्स वेटेज एडवांस में आ रही है वो मैक्स वेटेज मेंस में नहीं होगी? सारे आंसर मिल चुके हैं ऑलरेडी, समझ रहे हो? इसीलिए आपको जब भी कोई टीचर आपको पढ़ा रहा है या if a mentor is talking to you, तो आपका सारा कंसंट्रेशन उनके वर्ड्स पे होना चाहिए, नॉट ऑन their face. आपको सिर्फ उनकी बात सुननी चाहिए एंड एक एक word should enter your brain, क्योंकि जैसे ही आप वो वर्ड्स फीड हुए, आपका ये सबकॉन्शियस माइंड आपके साथ मेहनत चालू कर देगा। प्यारे बच्चे, समझ रहे हो? क्लैरिटी आई चीजों में? तो भाई देखो, आपको सारी चीजें बता दी, मैक्स वेटेज, मिन वेटेज क्या है, है ना, सब कुछ अच्छे से क्लियर है। तो अब एक रिवीजन कर लेते हैं पूरे का। भाई हुआ क्या, परेशान हुए आप, किसी ने हाथ थामा नहीं, थाम लिया विनीत सर ने ATP STAR के थ्रू, ठीक है, थाम लिया उन्होंने आपका हाथ। अब हाथ थामा तो आप मुस्कुराए, मुस्कुराने के बाद क्या हुआ, आपने बोला सर मैं आप मुस्कुराने लग गया हूँ, अब मैं पढ़ने के लिए रेडी हूँ, तो मुझे क्या करना है, तो Google form भरना है। किसका? ग्लैडिएटर टू पॉइंट होगा। सर कहाँ से मिलेगा? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है उसका लिंक, फॉर्म भर दिया, ठीक है। फॉर्म भरते ही आपका ना एडमिशन ले लिया। एडमिशन लेने के बाद क्या हुआ, आपकी बुल्सआई मेंटरशिप स्टार्ट हो गई, आपको एक मेंटर मिल गया, उस मेंटर ने टाइम टू टाइम आपको सपोर्ट दिया, डेली वीकली मंथली गोल्स दिए, कोर्स कंप्लीशन का पूरा प्लानर दिया, स्टडी मटेरियल दिया, टेस्ट सीरीज दी, सब कुछ सारा तामझाम एक ही जगह, वन स्टॉप सोल्यूशन, ठीक है। We behave like winners because we are absolute winners, ये ही माइंडसेट आपके अंदर आ जाना चाहिए। फिर भाई अगली प्रॉब्लम, बैकलॉग कवर कैसे होगा, क्योंकि सर कैसे आया वो तो पास्ट हो चुका है, छोड़ दीजिए, वर्क कर रहे हैं आपके जैसे हो गए अब हम, ठीक है, बहुत अच्छे। बैकलॉग कवर कैसे होगा वो मालूम पड़ गया। ट्वेल्थ वाला बोल रहा है सर बैकलॉग छोड़िए मेरा कवर कैसे होगा, उसको भी आंसर मिल गया। सर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं वो भी मालूम पड़ गया। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या कहाँ से करने हैं, AOTS से करने हैं, ATP online test series से, वो भी इसमें है। सारी चीज़ों का बेटा वन स्टॉप सोल्यूशन आपको मिल चुका है। तो जब वन स्टॉप सोल्यूशन मिल गया है इतने कम टाइम में, तो थोड़ा सा टाइम तो मुझे भी दे दो ना। जो भी बच्चे अभी भी लेट आ रहे हैं, अपनी अटेंडेंस मार्क कर दीजिए Google form भर के, क्योंकि टॉप 500 बच्चों के लिए ही है बॉम्ब सरप्राइज, विनीत सर जो बहुत जल्दी रिवील करने वाले हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों, होपिंग दैट आपके जो भी इश्यूज थे वो सारे रिजॉल्व हो चुके हैं। फिर भी अगर मेरे से कोई इशू मिस हो गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, I will get back to you for sure. Till then take care, bye bye, love you all.